कि उसे यूट्यूब एल्गोरिदम के बारे में पता है। अगर ये कोई दावा कर रहा है ना तो वो आपसे झूठ कह रहा है। यूट्यूब का comment सेक्शन हो या फिर Instagram का डीएम, एक comment सबसे ज़्यादा कॉमन है कि सर हमारे YouTube Shorts के वीडियो की जो रीच है वो फ्रीज हो गई है, वीडियो डेड हो गई है, व्यूज़ नहीं आ रहे, एकदम से व्यूज़ आ गए 200, 500, 400, उसके बाद ये वीडियो आगे नहीं बढ़ रही है। आज की इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पे बात करने वाले हैं और सिर्फ असली सच आपको बताने वाला हूँ। लेट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। मेरा नाम है Kausty, welcome to my channel tech with Kausty. Video में आगे बढ़ने से पहले आपको एक चीज़ बताऊं, अगर आपसे कोई भी क्रिएटर ये कहता है कि उसे यूट्यूब एल्गोरिदम के बारे में पता है, उसको ये पता है कि वीडियोस रैंकिंग पे कैसे आती है, कैसे वीडियोस ट्रेंड करती है, अगर ये कोई दावा कर रहा है ना तो वो आपसे झूठ कह रहा है। अब बात करते हैं YouTube Shorts के बारे में। YouTube Shorts actually क्या है, एक वर्टिकल फॉर्मेट का वीडियो है जो 60 सेकेंड्स के अंडर का वीडियो होता है। अब इस वीडियो को आप जब चढ़ाते हैं, मेजॉरिटी 90% ऑफ the time ये वीडियो लोगों के रिकमेंडेशन पे जाती है शॉर्ट्स फीड के थ्रू से, सर्च रिजल्ट के थ्रू से नहीं। समझा पाया चीज़ को? अब क्या हुआ, 200, 500, 2000 एकदम से व्यूज़ आ गए जैसे ही आपने अपना शॉर्ट फाइल अपलोड किया और पब्लिक कर दिया। उसके बाद वॉच टाइम कम होने की वजह से वो वीडियो डेड हो जाती है या उस वीडियो पे आगे व्यूज़ नहीं आते हैं। शॉर्ट्स की रिकमेंडेशन में जाने के लिए शॉर्ट्स फाइल को पूरा देखना बहुत ज़रूरी है ऑडियंस के लिए। अच्छी अगर रिटेंशन आ रही है ना तो वो वीडियो आपकी अच्छी परफॉर्म करेगी। तो ऐसे सिचुएशन पे सवाल ये आता है कि हम एज ए क्रिएटर क्या करें। मैंने आपको इसके ऊपर एक टिप पहले भी दी थी। कई बार ऐसा होता है आपकी शॉर्ट्स फाइल एकदम अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही है, पचास सौ व्यूज़ आ रहे हैं, ऐसे केसेस में उसको प्राइवेट कर दीजिए और दूसरे दिन एक अलग टाइम पे उसी फाइल को दोबारा चढ़ाइए, आपकी वीडियो बेहतर परफॉर्म करेगी। एक छोटी सी एक ट्रिक है जो मैंने आपके साथ पहले भी शेयर की थी, ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। ये तो बात होगी ट्रिक की। तो अब बात करते हैं क्या इसका कोई परमानेंट सॉल्यूशन है, तो इसका जवाब है नहीं। आपको, मुझे और हम सबको कंटिन्यूअस काम करना पड़ेगा, यही एक सॉल्यूशन है इसका। जितना हम शॉर्ट्स फाइल बनाते रहेंगे उतने ही हमारे चैनल पे ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइबर आएंगे, चैनल का बेस बढ़ेगा और एवरेज व्यूज़ हर शॉर्ट्स में या लॉन्ग फाइल पे बढ़ते रहेंगे। यही इसका एक रास्ता है, इसका और कोई सॉल्यूशन नहीं है। अगर आपसे कोई क्लेम कर रहा है कि उसके पास सॉल्यूशन है तो वो आपसे झूठ बोल रहा है। तो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि ये जो शॉर्ट्स फाइल है इसमें मैक्सिमम व्यूज़, मेरे कर्सर को फॉलो कीजिए, करीबन सात लाख पचास हज़ार व्यूज़ आए हैं शॉर्ट्स फीड से। और एक दिखाता हूँ, इसमें भी देखिए करीबन एक लाख बीस हज़ार व्यूज़ ये कहाँ से आए हैं, शॉर्ट्स फीड से। तो जैसा कि आपने देखा ये सात लाख व्यूज़, दो लाख व्यूज़, इस तरह के मेरे चैनल पे काफ़ी ऐसे शॉर्ट्स हैं जिन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है। और ये परफॉर्मेंस के पीछे का कारण एक ही है कि कंटिन्यूस काम करने की ज़रूरत है। तो मैं आपसे इस वीडियो के थ्रू से यही समझाना चाहता हूँ कि आप निराश मत होइए। एक वीडियो, दो वीडियो, पाँच वीडियो चढ़ा के आपको अगर लग रहा है कि आपके शॉर्ट्स काम नहीं कर रहे हैं तो आपको निराश होने की ज़रूरत नहीं है। सिमिलर वीडियो बनाते रहिए, तरह तरह के वीडियो बनाइए, मतलब सिमिलर टॉपिक पर बनाइए और उन वीडियोज़ को अपने चैनल पर चढ़ाते रहिए।
इससे क्या होगा, कंटिन्यूअस काम बनता रहेगा और चैनल की अच्छी रीच आती रहेगी। तो आज की इस वीडियो को यही एंड करते हैं। मैं उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपके पास कोई भी क्वेश्चन है comment डाउन बिलो, मैं उसका जवाब आपको जरूर दूंगा। आप चाहें तो मेरे साथ Instagram में भी जुड़ सकते हैं at the rate I am Kausty, और आई बटन पे क्लिक करके आप मेरी ये वाली वीडियो देख सकते हैं कि जनवरी महीने में मेरे चैनल पे मेरी कितनी अर्निंग हुई है सिर्फ YouTube Shorts के थ्रू से। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं जल्दी, तब तक आप अपना ख्याल रखें।